जैसा कि आपको पता है कि भारत सरकार ने ये कमपल सरी कर दिया है कि अगर आपके पास पैन कार्ड है तो आप उसे अपने अधार कार्ड से भी लिंक कर ले तो अगर आपके पास पैन कार्ड है और आपको ये नहीं पता कि आपका पैन कार्ड आपके अधार कार्ड से लिंक है या नहीं है तो इस वीडियो को आप देखिए मैं आपको बता रहा हूँ कि आप अपने मोबाइल फोन से ही ये कैसे चेक कर सकते हैं कि आपका पैंकार्ड आपके अधारकार्ड से लिंक है या नहीं है तो सबसे पहले आपको Google पर टाइप करना है Income Tax और इसकी वेबसाइट पर जाना है तो यहाँ पर सबसे पहला लिंक दिख रहा है हमें Income Tax.gov.in का इस पर आप टैप कर दे अब यह जो Income Tax का पेज यहाँ पर खुला है यह मोबाइल वर्जन में खुला है तो यहाँ पर आधार काड और पैन काड को लिंक करने का कोई आप्शन हमें नहीं दिख रहा है तो वो आप्शन देखने के लिए आपको सबसे उपर जो टॉप राइट कॉर्णर है तीन दॉट्स दिख रहे होंगे आपको आपको उस पर टैप करना है और डेश्टॉप साइट का ओप्शन जो दिख रहा है इस पर आप टैप कर दें इससे क्या होगा यह जो इंकम टैक्स वाला पेज आपको दिख रहा था मोबाइल वर्जद में यह आपको कम्पूटर के हिसाब से दिखना शुरू हो जाएगा तो यहाँ पर हमें क्विक लिंक्स का ओप्शन दिख जाएगा जिससे कि आप देख सकते हैं कि राइट सैट में यहाँ पर लिंक आधार स्टेटस लिखा हुआ है अब आप इस पर टैप कर दें अब इस पेज़ पे हमें दो ओप्शन दिख रहे हैं पैन और आधार नमबर तो पैन की जगह अपना पैन काड का नमबर टाइप करें और आधार नमबर पे अपना आधार का नमबर टाइप करें तो पैन काड और आधार नमबर टाइप कर लेने के बाद आपको व्यू लिंक आधार स्टेटस पे टाप करना है तो मैसेज हमें यहाँ पे दिख रहा है Your pen is already linked to given ather तो इस तरह से आपको भी मैसेज मिल जाएगा कि आपका pen card का number आपके अधार card number से link है या नहीं है